Hello everyone this is Lilish Kumar Gupta and you are watching NG Physics Classes Well, पिछले टरन पर मैंने आप लोगो व मेंगनेटिक मुवमेंट पढ़ाया था मेंगनेटिक मुवमेंट की डिरेक्शन बताई थी और मेंगनेटिक मुवमेंट पर भी इसकुछ एक निमेरकल कराई थे निमेरिकल की उस कड़ी में हम लोग आगे बढ़ने जा रहे हैं अगला भी हमको एक निमेरिकल दिया हुआ है उस निमेरिकल के बारे में हम लोगों को डिसकुशन करना है तो गौर से देखेंगे on the board वैसे मैंने इशारा हलका सा आप लोगों को पिछले टन पे भी किया था पता नहीं किया था कि नहीं किया था आज करना हूँ गौर से देखिएगा सभी लोग पहले मुझे एक बात बताओ अगर कोई magnetic substance unmagnetized state में होता है तो उसके अंदर जो छोटे-छोटे atom में एक magnet होते हैं वो कैसे range होते हैं close chain में range होते हैं और जब कोई magnetic substance magnetized state में होता है यानि उसमें magnetical action होते हैं तब वो कैसे range होता है aligned way में range होता है ऐसा आप लोग जानते हो आप लोग समझदार हो गौर से देखें अब on the board एक बात बताओ एक घर में चार भाई हैं कितने भाई हैं चार भाई हैं यानि चार लट्थे उसमें लटने के लिए तो उस घर का कुछ नग कुछ strength भी होगा अगर चार भाई में से दो निबट गए तो उस घर की strength कितनी रह गई जो बात आपको बोली समझ में अगर उस घर में 8 भाई होते और चार ने बढ़ जाते तो strength कितनी रह जाती यह बात जो मैंने आपको बोली आपको समझ में आई सब को clear है अच्छी बात है अब हम लोग इस question को समझेंगे पहले मैं explain कर देता हूं इसे note down कोई भी मत करना क्योंकि इसे मुझे जगे जगे लिखाना भी पड़ेगा इसमें clear तो इसलिए हम लोग ध्यान से सुनेंगे पहले पहले मैं इसका पूरा solution करा रहा हूं उसके बाद हम लोग इसको note down करेंगे ठीक है तो गौर से देखिएगा सभी लोग प्लीज maintain the silence यह देख रहे हैं यह मैंने एक magnet बनाया और magnet अगर magnetized state में होगा तो इसके अंदर जो छोटे-छोटे atomic magnet होंगे वो aligned way में होंगे ऐसा हम सब लोग जानते हैं एगरी करते हैं आप लोग इस पास से तो यह मैंने बना दिये ठीक है ध्यान दीजेगा देख पा रहे हैं आप सभी लोग proper तरीके से अच्छी बात है प्लीज बातें न करें यह छोटे-छोटे magnet मैंने बना दिये और सुना है magnet के अंदर दो पोल होते हैं नौर्थ पोल एंड तो यह मैं नौर्थ पोल और सौथ बना रहा हूं यह नौर्थ साउथ सही जा रहा हूं मैं? यह सारी बाते मैं आप लोग को स्टार्टिंग में इस चेप्टर के में बता चुका था और आप सब लोग वाकिव हैं इन सब बातों से बोलो भईया यह नजारा क्लियर है? यह सार्ट अब गौर से देखेगा यह नौर्थ साउट एट्रेक्शन फोर्स द्वारा जुड़े हुए यह सारे के सारे पेयर बनना है यह पूरे? यह पूरे पेयर बन रहे हैं यह भी पेयर बन रहे हैं यह भी पेयर बन रहे हैं सब एक दूसरे को आपस में एक दूसरे के साथ नियूट्रलाइज कर Dेंगे अब यह किवल क्या रहे नौर्थ-north-north-north रहे हैं इन्हों नापने नॉर्थ-poll बना दिया यह वाला रहे इसका पेर नहीं बन पायार था साॉथ-poll हो होगा यह चारों के चारों पॉल मिलके इसे अपनी तरफ कहचेंगे इसी लिए सबसे ज़्यादा आई पोल्स पर डिपॉसिट होता था अगर आपको याद हो तो सीन क्लियर है इन आइरन बाटिकल को खीचने के लिए कितने पॉल काम कर रहे हैं यहां पर वहां यह बस सही है क अच्छा अगर यह बात आपको समझ में आई अभी इस टाइम इसकी पॉल स्ट्रेंथ स्मॉल है मैं समझ ना मेरी बात को कितनी है पॉल स्ट्रेंथ अब वो कह रहा है कि इस मेगनेट को मैं अलॉंग दे लेंद ऐसे काट दू यह मैं काट दू ऐसे जब ऐसे बीच में से मैं इसे दो बराबर टुगडे कर दूँगा इसके तो आपको क्या लगता है अब इसकी पॉल स्ट्रेंथ कितनी रहने वाली अधी हो जाएगी अधी क्यों हो जाएगी इसका कारण समझे अभी यह चार भाई थे चो मिल जुलकर इस मेगनेटिक सब्स्टेंस को खीच रहे थे तो इस पॉल की स्ट्रेंथ इस स्मॉल एम थी अगर मैंने इसे बीच में से काट दिया तो दो दो भाई अलग अलग होगे तो पॉल स्ट्रेंथ कितनी हो गई एम वाई टू कानी समझ में आई के नहीं आई सब को ये बात क्लियर है अच्छा अगर मैं इस मेगनेट को ऐसे नहीं काटता अलॉंग दे लेंथ नहीं काटता इसकी लेंथ के परपेंडिकुलर काटता ऐसे काटता यहां से तो इसकी बोला वहिया तो ऐसी सिचुएशन में पॉल स्ट्रेंथ पे कोई फेक्ट पड़ता क्या पॉल स्ट्रेंथ पे फरक कप पड़ा जब अलॉंग दे लेंथ काटा तो पॉल स्ट्रेंथ कितनी हो गई हाफ लेकिन अगर लेंथ के परपेंडिकुलर काटा तो पॉल स्ट्रेंथ बोला वही या वही रही, no change जो बात बोली समझ में आई सबको clear है अच्छी बात है, अगर ये सारी कथा clear है तो सबसे पहले मैं आपको समझ गए ना, मैं समझाओंगा नी pole strength आदी क्यों हो गई हो, इसमें ऐसे काटा तो सेम क्यों हो रही, समझ में आई बात सभी को अच्छी बात है, अब हम उसका question समझ लाए, वो हमसे क्या कह रहा है ध्यान से देखिएगा सभी लोग on the board, वो कह रहा है ये एक magnet है ये एक magnet है या दो situation दे रहा है हमको, वो कह रहा है कि ये जो magnet है इस magnet का pole strength है, small m कितना है pole strength इसका और इसका magnetic moment capital M, कह रहा है साथ, दे रहा है वो clear, वो कह रहा है, एक magnet है जिसका pole strength small m है और magnetic moment capital M है, मैं ज़्यादा पड़ो लिख होनाने पर मुहितिक मालू में, capital M बराबर small m into 2L होता है अगर मैं small m into 2L लिख रहा हूँ, इसका मतलब यह हुआ कि distance 2L है, अब वो question में मुझसे यह कह रहा है कि यह जो magnet है न, अगर मैं इसे along the length काटू, कैसे काटू, along the length काटू, जैसे suppose करिये, इस magnet को ऐसे काटने के लिए कह रहा है काटू, जैसे काटू अगर मैं इसका क। इसका पूल इसका कटना खार इसका मगनेडिक मूंच कितना खालग सामझमे फिर दूसरी सिचुेशन में मुझसे यह कह रहा है कि अगर मैं इस मैंगनेड को other means magnet whiskey length to get perpendicular to the police strength given our magnetic movement given on the question some other yes we know got the question everyone he is telling you there is a magnet which police strength is a small M and magnetic movement is capital M when it is cut along its length then what will be the magnetic movement and whole strength and if it is cut perpendicular to its length then what will be its a pole strength सबको एक सॉलूशन देखते हैं यह तो कानी समझ में आईगी आपको चलो मैंगेट को मैंने ऐसे काट दिया जब मैंने ऐसे काट अभी नोड़ डाउन मत करना क्लियर अब मैंने इस मैंगेट को एसे काट दिया अब आप मुझे बता हुचा लाप पोल स्ट्रंथ कितनी हो पूच रहे हैं कैपिटल एंब बरापर भी यह मैं तो जाता नहीं जाता लेकिन मुझे इतना में स्मॉल में इंटू है नया मैगनेटिक निकालोंगा तो पोल स्ट्रंथ भी नहीं लोंगा एम डेश बोल यह इंटू टू एलें जब इसे मैगनेट को ऐसे काट रहूं तो लेंथ टूए लिए अगर ऐसे काट दूगा तो कि यह लेंथ बता जाएगी होई रहेगी अच्छी बात है स्टेट समझ में है एम डेश इकूर टू एम डेश की जगे एम बाई टू लिग दू एम बाई टू इन्टू टू है सिंक्लेर सबीको तो यह बिटा आपका हो जा अलॉंग दे-लेंद गटा जाता है तो उसका पॉल स्ट्रेंग भी आधा हो जाती है और उसका म्हें के मुमेंट भी आधा हो जाता है सीन क्लियर है सबीको बात समझ में आ रही है अगे बढ़ता हूं हम मुझसे कह रहा है कि मैगनेट वोist कि लेंगे पर पैंडिकूर लो अच्छी बात है आप महान है अम मोते कह रहा है कि मैं जा गो magnetic moment बता हूं magnetic moment बता हूं तो capital M बरावर small m into 2 है नया magnetic moment निकालना तो नहीं पोल स्रेंट अच्छा ऐसी situation में लेंद वही रहेगी क्या आधी हो जाएगी तो इसे ऐसे लिखो सब्सक्राइब के बरावर है कैपिटल M के बरावर है तो एम डाइश इक्वल टू क्या हो जाएगा सब्सक्राइब को अगर उसकी लेंद के परपेंडिकलर काटा जाता है तो उसका जो पोलर स्ट्रेंथ है वह वही रहेगा और समझ में आ रही है कोई दिक्कत तो फटा-फटी से नूट डाउन कर लो इसके बाद हमारे सामने अगला क्वेश्चन है कि डिफाइन मेग्नेटिक लाइन सब्सक्राइब और इस प्रॉपर्टीज अगेन रिपीट दे ग्वेश्चन डिफाइन मेग्नेटिक लाइन सब पढ़ा था डिफाइन एलेक्रिक लाइन सब्सक्राइब इस प्रॉपर्टीज याद है आप सबीगों अच्छा इसे मेले कि मैं आगे बढ़ू आप लोग इस प्रॉपर्टीज निकालना जानते हैं सबी लोग मुझे जरा बताना देखे कौन सब बतावे गों मुए जिन और पोल है को उन्हें पूछी की जा पॉइंट पर मैग्नेटिक विडिक डिरेक्शन कितकों होगी तो कितकों होगी कितकों क्लियर है सबीकों पता चुका हूँ जो लोग न्यू कमर्स है जिनका आज पहला दूसरा दिन है वो सुनने जिस पॉइंट पर भी हमें मैग्नेटिक विडिक डिरेक्शन निकालनी होती है वहाँ पर हम लोग नॉर्थ पोल अज्यूम कर लेते हैं क्या अज्यूम कर पोल पर जिस डिरेक्शन में फोर्स लगता है वही मैगनेटिक विडिक डिरेक्शन होती है आप सब लोग जानते हो मैं पहले भी सिखा चुका हूँ आप लोगों को यह सर नो अच्छी बात है तो आज हम लोग बात करेंगे मैगनेटिक लाइन सफोर्स और इस पॉपर्ट इस बात है यहां सब्सक्राल आप सब्सक्राइब सोर्स करेंगे मैगनेटिक विल्ड आप रही है कि अब मैगनेटिक लाइन रख देता हूं तो मैगनेटिक लेता हूं तो जाएर सी बात है इस फील्ड के अंदर ऐसा कुछ ना कुछ है जो होता तो है पर हमें नजर नहीं आता और वो होती है magnetic lines of forces क्या होती है वो क्या होती है वो और magnetic lines of forces की जो direction होती है क्योंकि आप लोग के बोलने की वजैसे बाकी की लोग सुन नहीं पाते प्रापर है ना तो मैंगनेक लाइन सब्सक्राइब होती है यहां से आपके दो तीन पॉइंट क्लियर हो जाते हैं यहां से आपके दो तीन पॉइंट क्लियर हो जाते हैं कौन से द्यान से सुनिएगा सबसे पहला पॉइंट के मैंगनेक लाइन सब्सक्राइब के अंदर प्रेजेंट होती है क्लियर हो गया तीसरा पॉइंट भी इसी से क्लियर हो गया कि मैगनेक लाइन सब्सक्राइब क्लोज्ड कर ना रही हैं स्मूथ क्या है बोले ला समंझ में आरी वाक बता आप ये दो कर बना रहा है कर यह कौन सा समूत कर वे यह श्मूद या नी चिकना और यह रफ कर वह यह यह आर। सब्सक्राइब तो किसी ने अगर पूछ लिया मेगनेटिक लाइन सब्सक्राइब तो मैंगनेटिक लाइन सब्सक्राइब तो मैं दोबारा बोल रहा हूं इतनी बात समझे मैं आगे की लाइन जो बोल रहा हूं वह आपको फिलाल रेटवा रहा हूं है ना उसके दो मिनिट बाद बताओंगा कि यह कैसे आई उसके बाद समझाओंगा रीजन क्या है ठीक है फिलाल आप द्यान से सुनिएगा Magnetic Lines of Forces के किसी भी पॉइंट पर जैसे मैंने ये पॉइंट ले लिया किसी ने पूझा Magnetic Lines of Forces के इस पॉइंट पर Magnetic Field की डिरेक्शन कहा हूँगी तो आप कुछ उमत करो टेंजेंट ड्रो करते हैं तो वो टेंजेंट उस पॉइंट पर मेगनेटिक फिल्ड की डिरेक्शन को इंडिकेट करता है तो वो टेंजेंट उस पॉइंट पर मेगनेटिक फिल्ड की डिरेक्शन को इंडिकेट करता है सिंग लेरे से भी को जैसे फॉर एक्जांबल किसी नम्हों ते जो पूची कि भाई यह जा पॉइंट पे रिपीट में यहीं फिगर यहां पर साइड में दुबारा बना रहा हूं लेसे एवर जान से देखिए घास अभी लोग ते कर लोगा मैंने पुछे इस पॉइंट पर मेंगेटिक विडिरक्शन हो कर रहा हूं यहीं मेरा और वेंड़ मुझे सब्सक्राइब यहां किसी भी पॉयंट पर मैंग्रनेट फिल्ट पैदा होनें गिलिए जिम्मिदार होते है फूर जिंधार होते हैं क्या पूल हैं होगा कॉन कौ Advisor नॉफ प्रफ और सा ऐसे आएगी अब आप भी बता तो इन दोरों का रिजल्टेंट कैसे जाएगा ऐसी जाएगा तो यही तो मैं बोल रहा था कि इस का में चलो में आइगी तो नॉर्ट रेपल्शन ऐसे ईसे नीचे की दफाएगी तो फाइनल इन दोनों का रिजल्टेंट कैसे आएगा कानी सब्सक्राइब एक लियर है समझ गई तो अगर किसी ने पूछा इसकी प्रॉपर्टी तो मैं उसे बता दूँगा मैं इसकी प्रॉपर्टी तो मैं जहीं में थे निकाद देंगों डेफिनेशन में थे पहली, magnetic lines of forces की जो direction होती है, magnet के बार not to south अंदर south to north होती है दूसरी, magnetic lines of forces are the closed smooth curve तीसरी, magnetic lines of forces present inside the magnet पच्चोथी, अगर magnetic lines of forces के किसी भी point पे tangent रो की जाती है तो वो tangent उस point पे magnetic field की direction को बताती है चार point clear हो गए? और सुने अगर इतनी बात समझ में आती है तो दौर से देखिएगा जहां पर magnetic lines of forces पास पास होती है वहां पर intensity of magnetic field जादा होता है और जहां पर magnetic lines of forces दूर दूर होती है वहां intensity of magnetic field मैं तोड़ा से समझाने की कोशिश करता हूँ त्राइट तो इंडरस्टेंड यह मैंने magnetic lines of forces बनाई अब जैसे मैं पूछू intensity of magnetic field यहां ज्यादा होगी है यहां ज्यादा होगी तो यहां ज्यादा होगी क्योंकि यहां magnetic lines of forces पास पास हैं इसलिए अपर intensity of magnetic field ज्यादा होगी यहां दूर दूर है इसलिए अपर intensity of magnetic field काम होगी कानी समझाने आ रही है सीन क्लियर है when the magnetic lines of forces are nearer to each other then the intensity of magnetic field will be high and when the magnetic lines of forces are far from each other then the intensity of magnetic field will be low या वीक क्लियर है समझ मैं आ रही है पास अभी को आगे बढ़ता हूँ और देखे नियांसे लेकिन अगर मैगनेटिक लाइंस और फोर्से ऐसे हो अटीक है यह नि मैगनेटिक फिल्ड इसे है मैगनेटिक लाइंस और फोर्से तो आप बताओ intensity of magnetic field है यहां जादा होगी यह यहां जादा होगी इस पॉइंट पे जादा होगी है इस पॉइंट पे जादा होगी इस पे जादा होगी इस पे जादा होगी सेम होगी क्यों होगी सेम इसलिए सेम होगी क्योंकि यहां पर ना तो कहीं Magnetic Lines of Forces पास पास हैं ना कहीं दूर दूर हैं क्लिया तो इसका मतलब यह जो magnetic field this is uniform magnetic field क्या है यह uniform magnetic field में magnetic lines of forces जो होती है वो parallel होती है और equidistant होती है equidistant का मतलब यह है कि जतनी distance यह होती है का नहीं समझ में आ रही है आप लोगो तो यह uniform magnetic field magnetic lines of forces are parallel and equidistant to each other same clear है सभी को आगे बढ़ जाओं आगे की बात करता हूं two magnetic lines of forces never intersect each other though magnetic lines of forces जो होती है वो कभी एक दूसरे को इंट्रसेक्ट नहीं करती है अब इंट्रसेक्ट क्यों नहीं करती है उसका reason समझने की कोशिश करें आप बताव एक साथ एक ही समय पर एक इंसान दो जगे हो सकता है नहीं हो सकता ना आप नौ से तस यह फिजिक्स पढ़ रहे हैं आपके घर पर जाके कोई बोल दे कि तुम्हां मोड़ा तो जाटे मोड़ें टौकी जाए पिच्चत देग रहा है पगज जाओ ये तो का होगो आप अब का सीदो मार वो चालू करते थे पूझा पता ही ना करते हैं इतना परोजा तोड़ दिया तुम्हों नहीं पहले पूछेंगे कहां गो तो तुम कोगे पढ़ेंगो काहां पहुन कोन के पास आगो तुम्हों पैसे ही भॉन आओ और मोड़ें पूचे काहिज आओ तो ग पर अगर मैं कहुंगा कि नहीं आया था बच्चा तो पापा मारेंगे मारेंगे भॉन ना क्योंकि पापा को मालम है एक साथ एकी समय पर एक इंसान दो जगए है अब सुने इधर two magnetic lines of forces never intersect each other तो magnetic lines of forces कभी एक दूसरे को intersect नहीं करती है क्यों नहीं करती है current सने तो इसको समझाने के लिए मैंने थोड़ी देर के लिए माल लिया कि magnetic lines of forces एक दूसरे को intersect करती है क्या माल लिया मैंने magnetic lines of forces एक दूसरे को intersect करती है हो तुट है दो यह नेनिन मेंटक बना दिया एक मैगनीट मैं कि utilized ilry ठिंए तीको मैं कि या मैगनेटिक का इंटरसेक्ट लोही है यह रहाई है कि यह इनका इंटरसेक्शन आप न्ज का मैंना पता की तो वह रखते मेlles धर्टम है थे पिंट कॉणंट के यह march वह यह सवाली magnetic lines of forces के साबसे tangent draw करूँगा तो magnetic field की direction यह हो गई एक ही point पर magnetic field की direction हो गई और ऐसा होना impossible है listen, दो magnetic lines of forces कभी भी एक दूसरे को नहीं काटती क्योंकि यदी वे काटेंगी क्योंकि यदी वे काटेंगी तो उनके intersection point पर दो tangent draw की जा सकेंगी जो की एक ही point पर magnetic field की दो-दो direction को represent करेंगी और ऐसा होना impossible है again I repeat two magnetic lines of forces never intersect each other because if they intersect then at intersection point two tangents can be drawn which will show the two direction of magnetic field at one point and that is not possible scene clear है? समझ मैं आ रही मेरी बास सभी को तो यह खतम होता है हमारा magnetic lines of forces and its properties मैं एक बार फटा फट जट जट आप लोगों के सामने बोल देता हूं तो आंसे सुनले last बोल रहा हूं किसी ने बूचा magnetic lines of forces होती है तो मैं बोलूँगा magnetic lines of forces are the closed smooth curve in a magnetic field on which if we draw a tangent at any point then it will show the direction of magnetic field at that point scene clear है? now properties of magnetic lines of forces properties की अगर हम लोग बात करें तो magnetic lines of forces are the closed smooth curve the direction of magnetic lines of forces is from north pole to south pole outside the magnet and south pole to north pole inside the magnet it is the closed curve if we draw a tangent at any point on the magnetic lines of forces then it will show the direction of magnetic field at that point clear है? if the magnetic lines of forces are nearer to each other then the intensity of magnetic field will be high and if they are far from each other then the intensity of magnetic field will be low in uniform magnetic field magnetic lines of forces are parallel and equidistant to each other clear है? और two magnetic lines of forces never intersect each other because if they intersect then at intersection point two tangents can be drawn which will show the two direction of magnetic field at one point and that is not possible scene clear है सभी को? तब फटाफट magnetic lines of forces and its properties 2-3 मिनिट का समय दिया पूछोंगा ओके तो आज के लिए परियापते कल फिर मिलते हैं thank you everyone have a great day to all of you guys as जाएखश के जाएख़ up झाएब लिए घजवे एंदी